हेलो दोस्तों, good morning, good afternoon, good evening. तो मैं आपके सामने एक बहुत ही इंफॉर्मेशन सेशन को लेके एंड सीरीज को लेके मैं आया हूँ। होपफुली आपको ये पूरा जो सीरीज है काफ़ी अच्छा लगेगा, क्योंकि मेरे पास अभी मैं जब लाइव बैचेस लेता हूँ तो स्टूडेंट्स की कुछ स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट आता है कि सर हमें कुछ AWS में एडवांस टॉपिक्स को गो थ्रू करना है, जो टॉपिक्स हम लोग जनरली ट्रेनिंग में कवर नहीं करते हैं। कुछ एडवांस टॉपिक्स या तो वो सिसॉप्स के प्रोफाइल में पूछे जाते हैं या फिर DevOps के AWS के प्रोफाइल में पूछे जाते हैं आपसे। मैंने एक अपने चैनल पर एक नया सीरीज AWS का, जिसमें कि मैं ऑल टुगेदर AWS के सर्टिफिकेशंस की स्पेसिफिक मैं आपसे बात करूं, जिसमें कि सीरीज में आप लोगों को मैं AWS Certified Solution Architect, इसके दोनों लेवल एसोसिएट एंड प्रोफेशनल, जिनका एग्जाम कोड आपका ये होगा, and AWS Certified SysOps Administrator Associate, जिसका एग्जाम कोड आपका ये है, एंड थर्ड जो हमारा एग्जाम होता है AWS में, that is AWS Certified Developer Associate Associate, इसका लेवल, ठीक है, इसका ये एग्जाम कोड है। तो ओवरऑल मेरा आइडिया ये है कि मैं एक ऐसा कॉमन सीरीज आपको प्रोवाइड करूं जिसमें कि कोई भी स्टूडेंट्स जो मेरे से टच में रहते हैं या फिर जो मेरे Online videos को फॉलो करते हैं या मेरे एग्जिस्टिंग बैच में से भी कोई इंटरेस्टेड है जो एडवांस टॉपिक्स को पढ़ना चाहता है, जिनको मैं जनरली ट्रेनिंग में कवर नहीं करता हूं, तो मैंने एक कॉमन सीरीज ऐसा प्लान किया है कि आप इन तीनों एग्जाम्स को इस मेरे एक पर्टिकुलर सीरीज को देख के आप राइट कर सकते हैं, क्लियर कर सकते हैं, आप ग्लोबल सर्टिफिकेशन AWS का क्लियर कर सकते हैं after watching the complete series, ठीक है। तो कैसे मैं रिकॉर्ड करूंगा इस सीरीज को, थोड़ा सा मैं फर्स्ट इस लेक्चर में आपको बता देता हूं। तो अपने ऑफिशियल दो यूट्यूब के चैनल्स हैं जिन पर मैं ये रिकॉर्डिंग्स को, जितने भी टॉपिक्स मैं अभी कवर करूंगा उनको डेली मैं ट्राई करूंगा कि एटलीस्ट आपको फोर लेक्चर के वीडियोस मैं आपको अपलोड करूं। और जो पहला चैनल आपका होगा जिसमें मैं रिकॉर्डिंग्स को अपलोड करूंगा, फर्स्ट will be Linux वाले गुरुजी, आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं आराम से। एंड अपने सेंटर का KR Network Cloud का जो ऑफिशियल चैनल है, आप उस पर भी जाके सेम अपने इन वीडियोस को अगर आपने गो थ्रू करना है लेक्चर्स को, तो आप आराम से प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके आप सर्च कर सकते हैं पर्टिकुलरली। एंड रिक्वेस्ट आप सब लोगों से इतना है, अगर आपको वीडियो लेक्चर अच्छा लगता है तो please like, subscribe and share, ठीक है, विद योर फ्रेंड्स, ठीक है। एंड ट्रेनिंग का जो सिलेबस मैं जो कवर करूंगा, तो मैं दो डिफरेंट तरीके से मैंने टॉपिक्स को डिजाइन किया है यहाँ पे, ठीक है।
पहला तो एजेंडा मेरा ये है कि कंपनीज में जो क्लाउड एडमिन या सपोर्ट क्लाउड इंजीनियर की प्रोफाइल को टारगेट कर रहे हैं या एक सॉल्यूशन आर्किटेक्ट की प्रोफाइल को टारगेट कर रहे हैं या जिस चीज़ को आप सिस्टम ऑपरेशंस बोलते हैं, तो उनके लिए टोटल मैं ये 26 जो टॉपिक्स आपके हैं AWS में जो मोर डिमांडिंग होते हैं, जिनको आप डेली अपने डेली टास्क में कंपनीज में आप यूज करोगे, तो कौन-कौन से टॉपिक्स मैं आपके यहाँ पे कवर करने वाला हूँ। इंट्रोडक्शन टू cloudComputing, तो ये जो टॉपिक रहेगा मोर ऑन आपका थ्योरी साइड रहेगा। थोड़ा सा मैं आपको cloudComputing के फायदे क्या हैं, cloudComputing होता क्या है, कितने टाइप्स का cloudComputing है, यहाँ से हम लोग अपना अगेन ट्रेनिंग को स्टार्ट करेंगे, अपने सीरीज को स्टार्ट करेंगे और धीरे-धीरे हमें एक-एक टॉपिक को सेम सीक्वेंशियल ऑर्डर में जो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है सेम ऑर्डर में मैं अपना इस पूरे सीरीज को फिनिश करूंगा। तो पहले हमें अपना एडमिन पार्ट जो क्लाउड में है AWS में, वो हम लोग कवर करेंगे and then we will switch to DevOps tools. तो सेकंड टॉपिक आपका बीपीसी रहेगा, फिर VPN and EBS, ephemeral storage या फिर instance store, EFS, simple storage service, S3 Glacier, identity and access management, and then EC2 CloudWatch, ELB, auto scaling group, RDS, AWS का पूरा command line interface, and simple notification service, simple email service and work mail, DynamoDB, CloudTrail, CloudFront, AWS System Manager, Route 53, AWS Backup and AWS Data Sync and AWS Transfer. तो एजेंडा मेरा ये है कि जिन लोगों का AWS में अदर टेक्नोलॉजीज को अगर आप पढ़ना चाहते हैं, जैसे कि AWS में we have the multiple technologies, AWS अपना मशीन लर्निंग में भी कोर्स कराता है, IoT के भी सर्विसेज उनके हैं, बिग डेटा के भी सर्विसेज उनके हैं, या फिर AWS में एडवांस नेटवर्किंग या सिक्योरिटी के कोई भी सर्विसेज आप अगर पढ़ना चाहते हैं तो प्री रिक्विजिट आपका ये रहता है कि आपको जो इनका एटलीस्ट जो बेसिक एडमिन पार्ट है वो आपको क्लियर होना चाहिए before starting any specific service in AWS, ठीक है। तो आपको काफी अच्छा लगेगा, इंटरेस्टेड मैं इन टॉपिक्स के मल्टीपल लैब आपको पर्टिकुलर सर्विस में आपको करा के दूंगा एंड आई विल ट्राई कि जो भी लैब मैं आपको करा रहा हूँ कंपनी स्पेसिफिक हो, सिनेरियो बेस्ड हो, जो आप रियल टाइम अपना इम्प्लीमेंटेशन, इंस्टॉलेशन, प्रोविजनिंग आप कंपनीज में करते हैं, उस लेवल से मैं ट्राई करूंगा इस पूरे सीरीज को रिकॉर्ड करने का। स्पेसिफिकली DevOps इंजीनियर के लिए मैंने कुछ प्लानिंग किया है, जैसे कि आपने देखा होगा जेनेरिक हमारे पास DevOps के कुछ टूल्स होते हैं जिनको आप लोग गिट बोलते हैं, जेनकिंस बोलते हैं, ठीक है, डॉकर है, क्यूबरनेटीज है, Ansible है, सेफ है, पपेट है। तो कंपनीज में एक जॉब डिस्क्रिप्शन में आपने आजकल देखा होगा कंपनी डेडिकेटली हायर करता है DevOps इंजीनियर को। तो सेम मैंने यहाँ पे कुछ एक प्लान किया है।
कि जो लोग अपना डेडिकेट DevOps में अपना प्रोफाइल सेट करना चाहते हैं स्पेसिफिक ऑन AWS cloud, तो उनको ये वाले उनके स्किल सेट, एक पर्टिकुलर इंजीनियर के स्किल सेट, ये आपका इतने जो टॉपिक्स मैंने टेन टॉपिक्स आपके लिखे हैं, ये मस्ट आपके स्किल सेट में होने चाहिए। That's why I thought to record some advance topics also. तो आप जब ये ओवरऑल तीनों पेपर अगर आप प्लान करना अपना चाहते हैं, तो अगर इतना सिलेबस आपका कवर है आराम से AWS में, तो किसी भी एग्जाम को आप अपना प्लान कर सकते हैं। There is no advance topic. आप इसके अलावा कोई भी ऐसा टॉपिक आपको नहीं पढ़ना पड़ेगा जो कि आपके एग्जाम से रिलेटेड कोई क्वेश्चन उसमें से आएगा। तो अगर आप इतने टॉपिक्स को भी करके आप जाते हैं तो ओवरऑल आप देख सकते हैं 26 हम लोग एडमिन पार्ट में और DevOps के टूल में 10 टॉपिक्स हम यहाँ पे, तो overall I will cover almost near about 40 services of AWS cloud. ठीक है, टारगेट मेरा ये है कि within four months I will try to cover these 40 services of AWS and कोशिश मेरा ये रहेगा कि फोर टू फाइव लेक्चर्स के वीडियोस आपको मैं daily, it depends on my availability, अगर मेरे को टाइम मिलता है तो I can provide you more than five videos also, but keep updated yourself with the both channels, Linux Wale Guruji and KR Network Cloud, and please make sure to like and subscribe and share if you want to just get the updates automatically. So आपको सब्सक्राइब चैनल को कर लेना है। एंड uh, मेरा इंट्रोडक्शन आप लोगों को ऑलरेडी, कुछ लोग मेरे से ऑलरेडी टच में रहते हैं, तो फिर भी जो लोग न्यू है मेरे चैनल पे तो उनके लिए मैं बता देता हूँ कि मेरा नाम श्याम उपाध्याय है and this is my contact number. आप जस्ट uh, कुछ अपडेट आप लेना चाहते हैं, जस्ट व्हाट्सएप भी आप मेरे को भेज सकते हैं या फिर you can just give me a direct call. And this is my email ID, जिस पे आप कोई इन्फॉर्मेशन अगर अलग से आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, cisco dot Shyam at the rate Gmail dot com. And trainings का मैं अगर आपको ओवरऑल बताता हूँ तो मैं I am working with the one of very you can say large industry company and तो प्रोडक्शन में भी मेरा काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है। एंड ट्रेनिंग में मैंने I started my training career with Red Hat and Red Hat में मैंने I have done R S C A. तो एक रेड हैट का जो टॉप मोस्ट सर्टिफिकेट है जिसको हम लोग बोल सकते हैं R S C A. And at present मेरा जो लेवल यहाँ पे है level three, Red Hat certified architect इसको बोलते हैं हम। एंड uh, फिर इसके बाद मैंने एजोर के ट्रेनिंग्स भी काफ़ी बैचेस डिलीवर करे हैं। एंड स्पेसिफिकली अभी मैं जो बैचेस आपका ले रहा हूँ लाइव वो AWS के बैचेस हैं। तो AWS में स्पेसिफिक जो सॉल्यूशन आर्किटेक्ट या सिसॉप्स वाला प्रोफाइल है उसको मैं ज़्यादातर बैचेस को डिलीवर करता हूँ, बट मैंने उसको भी थोड़ा सा एड ऑन करके DevOps के टूल्स को भी इस ट्रेनिंग में, इस सीरीज में मैं कवर करूँगा, क्योंकि स्टूडेंट्स का स्पेसिफिक मेरे पास मैसेजेस आते हैं कि सर आप जो ये अदर्स DevOps के टूल्स हैं जो इंटरव्यूज में पूछे जाते हैं तो इनका एक सीरीज आप बना के यूट्यूब पे एटलीस्ट हमको वीडियोस आप अवेलेबल करा दें, तो सेल्फ लर्निंग से हम लोग उनको एटलीस्ट कवर कर पाएँ। तो ओवरऑल मेरा जो ट्रेनिंग का एक्सपीरियंस है टेन प्लस ईयर्स है, और होपफुली आपको ये सीरीज काफ़ी अच्छा लगेगा। तो आपको बस सिंकअप रहना है चैनल के साथ, जो वीडियोस मैं अपडेट करता हूँ आप उसको डेली कमेंट सेशन में जाके आप अपने जो भी आपके डाउट्स हैं, क्वेरीज हैं, आप उनको जस्ट पोस्ट कर सकते हैं and I will be happy to answer all the queries. Thank you.